सब्सक्राइब कीजिए इतियास बोच चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन पाईए सबसे पहले एजुकेशनल वीडियोज अलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं आप सब अच्छे होगे यह हमारा लेक्चर नमबर 8 है इसमें हम डिसकस करने वाले हैं मंधिकालीन भारती इतियास के वन नाइनर जैसा कि आप सभी को बता हैं हमने 500 वन नाइनर नोर्स की सीरी शुरू की है जो आपके आपको मैं बता दू जो मैं यह आपके साथ वन लाइनर डिसकस कर रहा हूं यह मेरे खुद के नोर्स है जो मैंने नेट जैरेफ के टाइम बनाये थे तो यह आपके लिए काफी यूजफूल होने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं वीडियो को शुरू करने से पहले मैं चार टाइम मैं नेट क्वालिफाई किया है इसके साथ ही मैं हिमाचल परदेश स्टेट इलिजबिटी टेस्ट भी क्वालिफाई हूं और बरतमान में मेरा एंफिल हिमाचल परदेश इनवस्टी शिम्ला से चल रहा है फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करने से पहले दाम एवम रुपे के बीच तामबे का आना सिक्का चलाया था ठीक है जो आना ये सिक्का था ये शाजाने चलाया था जो दाम और रुपे के बीच की एक इकाई थी जो असी जीतल के बराबर होता था नेक्स्ट है रासो पंचाध्याय के लेखक अस्ट चाप के कपी नंददास ने अकवर के दरवार में संगीत गाते हुए दम तोड़ दिया था किनों ने दम तोड़ दिया था रासो पंचाध्याय ने जो अस्ट चाप के जो है लेखक है नेक्स्ट है सस्कृत को सरक्षन परदान करने वाला पहला शाशक अकबर था अकबर ने सस्कृत को सरक्षन परदान किया था अकबर हरिदास व्रिंदावन का संगीत सुनने भेष बदल कर जाता था यहाँ पर क्याएगा भेष भेष बदल कर ये जाता था नेक्स्ट है जोनपूर के हुसेंशा शर्की ने खयाल गायकी को जनम दिया था। जो एक खयाल गायकी है कि जोनपूर के अंदर जनमी थी और इसको जनम दिया था हुसेंशा शर्की में। अगला हमारा प्रशन है शाजा ने सरप्रत्थम अब्बु तालीब को कलीम की उपादी देकर राज कभी बनाया था ततत जगनात को भी कलीम की उपादी दे गई थी तो आपने याद रख रहा हैं कि जो अबुतालीब है और जगनात है उन दों को कलीम की उपादी दे गई कि शाजा खुशाल के संगीत में इतना लीन हो गया कि उसने अग्यापत्र पर बिना पड़े ही अस्ताक्षर कर दिये थे नेक्स्ट है मुहमद शारंगिला पिया के नाम से अनेक ख्यालों की रचना करता था तो ये भी आपने रिमेंबर कर लेना है नेक्स्ट है अबद का नवाब बाजीद अलिशा अक्तर पिया उपनाम से कभिताय लिखता था मुहमद शारंगिला पिया नाम से और अबद का नवाब जो था बाजीद अलिशा वो करता था अक्तर पिया के नाम से अगला है सरप्रत्थम मुगलकाल में चित्रकला विवाग अकवर द्वारा स्तापित किया गया था आपने याद रखना है चित्रकला का जो विकास है सबसे ज्यादा हुमायू के टाइम हुआ था लेकिन चित्रकला विवाग की स्तापना अकवर ने की थी तो इसमें कंफ्यू बानो और साइफा बानो ये जो है जांगीर के समय की चित्रकार महिला चित्रकार थी अकबर पहला मुगल बादशा था जिसने अपना रूप चित्र बनाया था नेक्स्ट है भीती चित्र से संबंदित चित्रकार जो भीती चित्र से संबंदित चित्रकार थे वो थे प्रतियंग तो बना लेता है लेकिन जब तक उसमें जीवन नहीं डाल पाएगा तब तक ईश्वर के विश्य में सोचेगा अकबर का कहना था कि केवल मात्र एक चित्रकार के पास ही ईश्वर को जानने पहचानने और समझने का साधन है क्योंकि वो प्राणियों के अंग प्र हस्ताक्षर अंकित किये जाने की पर था बाहरतिय कला में मुगलों की देन है जो चित्रकार अपने पैंटिंग में नीचे हस्ताक्षर करता है जैसे आज के समय में भी करते है वो हस्ताक्षर की जो देन है ये मुगलकाल से शुरू हुई है और पहला साक्षय में वसावन का मिलता है वसावन की हस्ताक्षर मिलते है और दूसरा केशव болix का देवदूत भेव्य बालक प्रभा मंडल का सरप्रत्थं प्रदेशन अकबर के समय चित्रित चित्रित रजमणामण में मिलता है किसमें रजमणामण में मुगलकाल में चित्रित अंतिम पंडुली पी मनसब जफर खां 1662-63 मानी जाती है जो मुगलकाल में अंतिम चित्रित पंडुली पी थी जिसके उपर चित्रांकन क्या गया था वो थी मनसबी जफर खांगी नेक्स्ट है बावर ने आतमकथा में बहजाद शाह मुझफर दो चित्रकारों का जो आतमकता है तुर्की भाषा में लिखी गई है तुझके वाबरी उसमें दो चित्रकारों का उलेख हुआ है बहजाद और शाह मुझफर नेक्स्ट है हुमायू की समय के चित्रकार हुमायू की समय कौन-कौन चित्रकार थे मीर सयद अली तबरी जी नादिर उल अस्त्र जो मीर सयद अली तबर्जी था इनकी उपादी थी नादिर उल अस्त्र और अब्दुल्शमद शिराजी जिसको शीरी कलम की उपादी दी गे थी नेक्स्ट है चोदा सो में मालवा पाक्षास्त्र की कृति नियामत नामा पहली चित्रित पांडुली पी थी जो पहली चित् नामा जो हमजा नामा है पहली चित्रित पांडुली पी थी मुगलकाल की हुमायू के समय थी और ये मुगलकाल से पहले की थी मालवा की थी नियामत नामा और जो हमजा नामा थी ये पहली चित्रित थी मुगलकाल की तो हमजा नामा थी ये पहली चित्रित पांडुली पी तब आएगा नियामत नामा और अगर मुगल काल की पूछी जाएगी तो हमझजा नामा पांडोली की जाएगा अकबर ने युद छित्र और युद में मृत अमीरों के चित्रों के निर्मान की परमपरा शुरू कि जो यूद में मृत शरीर हैं उनके भी चितरन किया जाएगा ऐसा अकबर ने प्राभधान किया नेक्स्ट हैं अकबर के समय के जो चितरकार हैं उसमें हैं दसावंत, बसावन, लाल मुकंद, मसीकन, केसुदास, भगवान, ननी कन्हा, तारानात, जमशेद, सामवलदास, जगननात, धनराज, फरूक बेग और हरीवंज इन में से जो उस्ताज की उपादी प्राप्त चितरकार थे जिन की उपादी उस्ताज की थी वो थे बसावन, लाल मुकंद, मिसीकन, जहांगीर ने आगरा में हेरात के अकरीजा के नेत्रतों में एक चितरशाला की स्तापना की थी, कहां पे आगरा में की थी नेक्स्ट प्रेशन है प्रभा मंडल युक्त रोप चित्रों की शुरुवात जहांगीर के काल से हुई है प्रभा मंडल से युक्त प्रभा मंडल जो एक पीछे जैसा बुद्ध के पीछे होता है प्रभा मंडल उसके चित्रों की शुरुवात मुगल काल में किसने की थी जांगीर ने अगला है दोलत ने पानी में देखकर खुद का चित्र बनाया था ठीक है उसने पानी में देखकर अपनी जो उसकी छाओं पानी की में पड़ी थी उसको देखकर खुद का चित्र बनाया था, किसने? दौलत में, दौलत यानि कि तल, फिर है विशनदास ने शाह-बबास इरान के शाषग का चित्र बनाया था यह विशनदास था इसने शाह-बबास का चित्र बनाया था इरान जाकर मनसूर एक पक्षी विशेशक्य चित्रकार था यह पक्षियों के चित्र बनाता था मनसूर उसने बंगाल का पुष्प जो उसके परमुक चित्र है बंगाल का पुष्प है साइवेरिया का सारस जे इसके परमुक चित्र है अब आता है अबदुल हसन जो अबदुल हसन था इ उसने जहांगीर के स्वपन का चितरण बनाया था जो जहांगीर को स्वपन में कुछ आया था उसका चितरण इसने बनाया था अब्दुल हसन में अगला है जहांगीर के समय के चितरकार जहांगीर के समय के चितरकार कौन-कौन से से दोलत है अगला हमारा प्रेशन है शाजा के समय के चितरकार अब आता है हमारे पहडी शेली जो पहडी चितरकलाओ की शेली थी जिसमें बारवाडा शेली निहाल चंदर किशनगड ये सम्बंदित थे बारवाडा शेली से अगली हमारी शेली है बसोली शेली मकूराम वो बसोली शेली से सम्बंदित थे और कांगडा शेली राजा संचार चंद जो हिमाचेल प्रदेश में है कांगडा और भोलाराम ये कांगडा शेली से संबंदित थे और जम्मु शेली के भजन सुख और नियन सुख नेक्स्ट है इदमत ऊदोला यानि की मिर्जा ग्यास वेग का मकवरा पहली मुगल रचनाती पहली इमारती मुगल काल की मकवरे की जिसमें पित्रदुरा पित्रदुरा शेली का परियोग हुआ है तथा पूर्टह संग मरमर से निर्मित प्रथम मुगल मकबरा मुगल काल में पहला मकबरा जिसमें संग मरमर का परियोग किया गया नेक्स्ट है चार बाग पदती दोहरे गुंबद का परियोग सरप्रतम हुमायू के मकबरे में हुआ है जो हाजी बेगम ने बनाय है हुमायो का मकबरा उसमें चार बाग पदती और दोहरे गुंबद का परियोग हुआ है मुगलकाल में और सल्तनतकाल में किसके मकबरे में हुआ है सल्तनतकाल में याद कीजिए नेक्स्ट है 1612 में निर्मित इसलाम खा के मकवरे में पहली बार बरगाकार महराओ का परियोग हुआ है इसलाम खा का जो मकवरा था उसमें बरगाकार महराओ का क्या है परियोग हुआ है जे सिंग सिद्राज प्रथम राजपूर शाशक था जिसने सती पर था समावत करने का परियास किया इसकी अतिरिक्त विध्वा पुनर विवा अंतरजात्य विवा को मानियता देने वाला पहला राजपूर शाशक था जेसिंग सिद्राज है जिनों ने मतलब पांच मेंद शाला की स्थापना भी की थी कौन-कौन ची थी वो वो थी दिल्ले जेपूर मथूरा उजेल यह जेसिंग सिद्राज ने की थी नेक्स्ट है अक्बर द्वारा अपने शाशन के अन्तिम बर्षों में बहु विवा पर प्रतिवन लगा दिया था अक्बर एक ऐसा सुल्तान था जिसने बोला कि केवल मातरा आपको एक पत्नी से शादी करनी चाहिए एक महिला से शादी करनी चाहिए नेक्स्ट है अकबर की माता हमीदा बानो वेगम जिनकी उपादी थी मरियम मकानी ने गायों को चराई के लिए अपने जागीर से जमीन दान दी थी गाय की चराई के लिए क्या है अपने जागीर के हिस्से से क्या दी थी जमीन को दान दिया था नेक्स्ट है तंबाकू अक्बर के काल में पुर्तगालियों द्वारा सरप्रथम दक्षिन भारत में लाया गया था अगला हमारा प्रेशन है मक्का, टमाटर, आलू, मेर्च, अननास, पपीता, अलफासो आम भारत में पुर्तगाली लेकर आए पुर्तकालियों ने ये सारी चीजे लाई थी, इनको भी आपने याद रखना है नेक्स्ट है, हिरोजी, फर्दंज, शिवाजी का हमशकल था हैंडरी आक्सेंड, अंग्रेज प्रतिनेधी, शिवाजी के राज्य विशेद के समय मौझूद थे समित ने शिवाजी के राज्य को दाकू राज्य का है नेक्स्ट है, मराठो में हजारे मजलिश, यह हजारे मजलिश थी, अपील की अंतिम अदालत थी जैसा आजकल सुप्रीम कोट हैं, अंतिम अदालत है, अपील की इंडिया के अंदर, उसके बाद आप इंटरनेशनल नयाले में क्या कर सकते हैं, अपील कर सकते हैं, उसी तरह मराठो का जो अंतिम नयाले था, वो था हजारे मजलिश लास्ट प्रेशन है आजका, अकबर के दरवार का वो चितरकार, जिसे बादशा ने टक्षाल का अधिकारी निवत किया था, ये था दसवन्ट तो फ्रेंट्स इस वीडियो में इतना ही, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको मैं बता दू, अगर आपने हमारे टेलीग्राम गुरूप को भी तक जो पूलूर कर सकते हैं,